तो हेलो दोस्तों आपके लिए ले आये हैं एक अनादर वीडियो और इस वीडियो में हम करेंगे कमपेरिजन जैसा कि आप देख पा रहे हो ये वाली कॉमिक्स है चुमबा का चक्कर व्यू जो की है स्री मनेश गुपता जी की और इसका हम कमपेरिजन करेंगे स्री मनोज गुपता जी वाली कॉमिक्स का क्योंकि ये देखना जरूरी है कि इस रेट में हम जो कॉमिक्स ले रहे हैं वो क्वाल्टी ठीक है और प्राइस क्या सही है इस रेट में तो लीजे दोस्तों ये है स्री मुनोज गुपता जी वाली कोमिक्स चुम्बा का चक्कर व्यू तो हम इस वीडियो में करेंगे किसकी क्वालिटी अच्छी है और कैसी क्वालिटी है और प्राइस हर चीज की हम इस वीडियो में करेंगे बात तो चलिए फ्रेंड करते हैं वीडियो को शुरूर आपको दिखाते हैं कि क्वालिटी के मामले में कौन सी कॉमिक्स अच्छी है और क्यूं है तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरूरूर। तो चलिए दोस्तों आपको दिखाते हैं ये है चुम्बा का चक्करविय। जो की है स्री मुनोज गुपता जी के तरफ से और ये वाली आई है जो की है Special Metallic Collector Edition और ये हमारे पास आई है स्री मनीश गुपता जी की तरफ से तो चलिए सबसे पहले हम इसका cover देखते हैं कि cover quality कैसी है तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि ये देखी साइज, सबसे पहले हम इसका साइज देख लेते हैं, तो ये देखिए, ये है मुनोज गुपता जी का नॉर्मल इश्यू और ये है कलेक्टर एडिशन, और साइज की बात करें तो देखे दोस्तों आपको साइज देख पा बहे होगा कि कितना comparison कर रख है size में तो ये big size के अंदर है और ये है collector edition के अंदर और ये देखिए ये normal है ये collector edition में आपको फिर से बता देते हैं तो build quality के मामले में तो ये comics अच्छी है क्योंकि ये collector edition में है इसके बाद हम यहाँ बात करते हैं के price की तो यहाँ पर ये देखी य और इसका price यहाँ पर mention किया गये है 120 रुपए यानि की फरक पढ़ रहा है सिरफ 15 रुपे का 120, 175 तो 120, 175 में हमें फरक पिल रहा है 55 रुपे का और 55 रुपे में हमें क्या इसमें क्या मिल रहा है तो ये सबसे पहले हमें मिल रहा है Big size देखी काफी बड़ा size है इसके according और हमे इसमें खास बात दोस्तों ये रहने वाली है कि ये देखे अंदर एक कितने beautiful blue color के पेपर के ओपर ये की silver ink से ये design print किया गया है और इसके अलावा इसके जो paper quality है वो काफी शानदार paper quality है और इसमें के अंदर ये silver paper है इसके ओपर ये printing की गई है तो चलिए अब हम देख लेते ह इस दूसरी comics को भी अंदर से तो देखे सबसे पहला page रहने वाला है हमारा ये वाला page तो ये देखे आप तोनों को compare कर सकते हो सबसे पहले हम title compare करते हैं चुमबा का चक्करवी और ये मनौज गुपता जी वाले का तो इसमें जो color थोड़े से मतलब कितने dark नहीं है और इस comics इसमें color थोड़े डारक आये हुए है चुमबा का चक्करवी जैसा कि आप title में देख पा रहे हो इसके बाद आम आते हैं नीचे की तरफ तो यहां देख पा रहे हो जो super command धुरू का यह जो yellow color है और blue color है ये काफी ज्यादा निखर कर आ रहा है इस color के मुकाबले में ये दे निखर लेते हैं page number 7 और यह 8 तो यह देखी यहां से हम करते हैं compare तो यह पैज नमबर 8 और यहां पर देखे आपको यह दीहरा है red color के अंदर जो train है यह दीख रही है red color में और यहाँ पर हमको जो red color है यह fat is very brown colorijn ओस type में je color हो गया है और यहां पर आप यह भी देख सकते है चुमबा को भी चुमबा कितना dark लग रहा है और इसके अंदर चुमबा सोड़ा सा चुमबा के जो color में सोड़ा dull पंसा आ रहा है ये इसलिए है दोस्तों क्योंकि ये जो page है ये है white page ये देखी यहां से ये तो है white page और ये जो page यूज किया गया है ये silver coating वाला page है और silver coating के ओ पर जो print किया गया है तो इसमें काफी ज़्यादा खर्चा आता है और rate काफी ज़्यादा बढ़ जाते हैं लेकिन फिर भी सरी मनीश गुपता जिन rate को वाजिब रखा है क्योंकि वो काफी ज़्यादा शांदार quality दे रहे हैं और साथ में हमें दे रहे हैं ये collector edition जो की metallic frame के अं इसमें color इतना dull color है इतना महसूस नहीं हो रहा है और यहाँ पर देखिए कितना निखार किया गया है और पीछे की तरफ देखिए आप जो background में color है इसमें light color यूज किया गया है और यहाँ पर dark color किया गया है तो मनीश गुपता जी ने इस पोरी comics के ओपर अच्छी तरह पह इसके बाद अंतर का जो यह जो cover है यह वाला दिया है मनीश गुपता जी ने यह देखी यहाँ पर इसके बाद इसका जो back cover था यह तो यहाँ back cover में दे दिया है ठीक है दोस्तो इसके बाद जो पीछे वाला यह जो cover है न यह video villain तो मनीश गुपता जी ने यह इस एक page के यहाँ दे दिया है यह वाला video villain और यह नहीं रहा video villain तो अब बात करते हैं price की तो क्या 175 रुपे में यह comics हमें वाजीब है क्या यह लेनी बनती है क्योंकि यह comics आई थी 120 रुपे और इसके उपर हमें 10% का अतिरिक्त discount मिल रहा था और अभी इसके उपर website के उपर मनोज गुपता जी की website पे इसके उपर भी हमें कम से कम 25% का discount मिल रहा है तो after 25% discount होने के बाद ये comics हमें वहाँ पढ़ रही है सिरफ 90 रुपे की और इनके उपर हमें किसी भी तरह का किसी भी website पे कोई discount नहीं दिया जा रहा ये पढ़ेगी पूरी 175 रुपे की तो अब ये देखे दोस्तों आपको अगर इसके rate के comparison में 55 रुपे एक्ट्रा दे कर आपको ये collector edition मिल रहा है और आप चाहते हो कि price कोई issue नहीं है तो आप इस comics की और जा सकते हो क्योंकि quality का फिजा शांदार है और ये एक बहतरीन collector edition बनाया गया है हमारे मनेश गुपता जी की द्वारा अगर आप चाहते हो कि आपके लिए price कोई issue नहीं है और अगर आपको normal comics ही लेनी है तो दोस्तों आप इसकी और भी जा सकते हो ये मनोज गुपता जी की है वैसे मनेश गुपता जी नहीं कहा है कि वो इनके जो single जो issue आते हैं वो भी लेकर लेकर आएंगे और उनका price रहने वाला है 110 रुपे तो I hope friend friend आपको यह वीडियो अच्छा comparison वीडियो काफि अच्छा लगा होगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक की लिए friend बने रही है चैनल पर Thank you